वेलकम बेक गाईज कैसे आप सब मीट करती हूं अच्छ होंगे आज आपके लिए लेकर आई हूं क्लासी ब्लू आई मेकप टुटॉरियल आई होप यह सबको पसंद आए अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को लाइक शेर और मैं यहां पे अपनी आई को प्राइम कर लिया है कंसील कर लिया है आईब्रो फिल कर लिये है और एक स्कॉच टेप की हल्प से एंड से लेके आईब्रो तक उसे टेप कर रही हूं फिनिश के लिए इससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है नेक्स्ट मैंने फ्लफी ब्र स्ट्रोक में से अपलाए कीजिए अपने ट्रांजेशन शेट को बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि आपकी क्रीज लाइन और जो लिड एरिया है बहुत अच्छे से से सेट हो जाएं नेक्स्ट मैं यहां पे ले रही हूं एल एटीन का काजल आपको इसा भी ले सकत कोई सा भी काजल ले सकते हैं जो इसली ब्लेंड हो जाएं म्यूजिक फ्लार का जेल लाइनर भी ले सकते हैं गाइस मैं आपको बता दूँ यह लेंसे मैंने लेंस काट से परचेस किये हैं लिंक इंस का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अवेलेबल कर दिया है अगर इसे ऊपर लेके नहीं जाना है वहीं पर अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे अपने इनर और पर आउटर पर पूरे लिड एरिया पर क्रीस तक इसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूं मैं और आपको इसा भी आईशेडो पैलेट ले सकते हैं नेक्स्ट मैं उसी फ्लैट कर रही हूं अपने लाइन को नेक्स्ट फ्लफी ब्लेंडिंग ब्रश की हल्प से उपर की जो हाश लाइन है काजल वाली उसे ब्लेंड कर रही हूं अपवर्ड मूशन में ताकि ये क्रीज लाइन पर अच्छे से से अट हो जाए कोई भी हाश लाइन ना दिखे अच्छे से ब्लेंड कर रहे हैं आप देख पा रहे हैं किस तरीकी से ब्लेंड करना है नेक्स्ट मैं ये फ्लैड ब्रश है इस पर मैं अपना डू कलर का डॉशկडू पे रही हूं और जहां जहां मैंने ब्लाक कलर का काजल और आईशाड़ उप्लाइ किया है और डिरेक्ट उसके ऊपर मैं टैब मोशन में ये ब्लू कलर अच्छे से बिठा ले रही हूँ ब्लाक कलर नीचे बेसिकली इसलिए लगाया है ताकि जो आपका ब्लू कलर है वो अच्छे से पॉप हो फिर मैं ये फ्लफी एंगल ब्रश है इसकी हेल्प से पिंक कलर पिक किया है मैंने और इसे होल्ड एंड बैक मोशन में मैं अपलाए कर रही हूँ अपने क्रीज एरिया पे आप देख सकते हैं वीडियो में एजली विजिबल है किस तरीके से मैं ये पिंक कलर अपने आई क्रीज एरिया पे सेट कर रही हूँ बहुत जादा एक बार में पिक नहीं करना है कोई भी अमाउंट थोड़ा थोड़ा लेके चलना है अधरवाइस एक बार में हो जाएगा पिक तो जादा एक बार में आपकी आई लिट पे अक्रीज एरिया पे बैट जाएगा फिर उसे रिमूफ करना बहुत मुश्किल होत यह मैंने ColorSqueen का 06 Blue Shimmer Eyeshadow लिया है, इसे finger की help से मैं अपने blue वाले area पे eyeshadow जहां पे मैंने blue लगाया था, direct उसी के उपर finger की help से लगा रही हूँ, आप brush से भी लगा सकते हैं, लेकिन यह थोड़ा finger की help से थोड़ा easily अच्छे से apply हो जाता है, बहुत अच्छे से set कर लेंगे, और जो corners बचेंगे, उस पे हम brush यूज़ कर सकते हैं, कि यह finger corners पे अच्छे से नहीं पहुचेंगी, next fluffy blush की help से मैं इसकी जो crease line है, उसे अच्छे से blend कर रहे हैं, ताकि कोई भी harsh line ना मुझे show हो, यह आप देख पा रहे हैं, जो इस पे product पहले से था, मैंने वही product लिया है, इसे अच्छे से tap कर लिया है, यह मैंने music flower का gel liner लिया है, आप liquid liner भी ले सकते हैं, और इसे wing बनाते वे, tape है, कोई tension वाली बात नहीं है, कोई बहार निकल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, tape के help से बहुत neat and clean आपका eye makeup होता है, जो beginners, वो इस step को ज़रूर कीजिए, tape के help से बहुत neat neat and clean आपका eye makeup होता है, बहुत ज़्यादा effect की ज़रूरत नहीं परती है, बाद में conceal करने की ज़रूरत नहीं परती है, यहापे मैंने eyeliner लगा लिया है, wing eyeliner लगाया है, और इसे अच्छे से fill कर लेती हूँ, बहुत ज़्यादा मोटा eyeliner नहीं लगाया, आपको जैसा पसंद हो eyeliner, आप वैसा लगा सकते हैं, अपनी eye के cording, और यह आप देखिए, मैंने tape remove कर दिया है, कितना neat and clean करके एक makeup आया है, अच्छे से wing बना है, wing को बहुत अच्छे से sharp करते हुए, next मैं यहापे L18 का काजल ले रही हूँ, अपनी lower lash line पे, water line पे, मैं इसे अच्छे से apply कर रही यह आप देख पा रहे हैं, किस तरीके से, next मैं इसे flat brush की help से blend कर लूँगे काजल को, harsh नहीं फील होना चाहिए, जो आपकी lash line है, उस पे बहुत अच्छे से soft blend चाहिए, next मैं blue eyeshadow pick की है, जो मैंने उपर लगाया था, वही eyeshadow pick करके मैंने नीचे इसे blend कर लिया है, काजल के संग ताकि जो effect आपका उपर है, वो थोड़ा सा नीचे भी show हो, और इससे आपका जो eye makeup है, वो बहुत ही अच्छा और soft दिखता है, देखे कुछ छोटे-छोटे strokes में, small brush की help से, आप pencil brush भी ले सकते हैं, next मैं apply करी हूँ, huda beauty का lashes, इसे 30 seconds कुछ सूखने के लिए मैंने दिया है, glue को, और इसे मैं apply कर लेती हूँ, अपने eyelashes पे, guys अगर यह वीडियो आपको पसंद आ रहा है, तो like, share करना ना भूलिए, subscribe करना ना भूलिए, इंस्टा पे मुझे follow जरूर कीजिए, मैंने link description box में available कर दिया है, next मैं लगा रही हूँ, यहाँ पे अपना mascara, MN का मेरे पास mascara है, last है, यह glam highlighter shade 04, मैं इसे अपने inner corner पे flat brush की help से लगा रही हूँ, और finger से dab कर लेंगे, set कर लेंगे, फिर मैं यहाँ पे अपनी eyebrow bone जो है मेरी highlighter वाले area, वहाँ पे भी मैं इसे apply कर रही हूँ, उसी flat brush की help से, आप finger से भी apply कर सकते हैं, यह fan brush जो इसका highlighter का होता है, वह भी apply कर सकते हैं, बट मुझे easy थोड़ा इससे रहता है, यह आप देखिए मेरा finishing look आपको कैसा लगा, गाईज अगर यह वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो share जरूर कीजिए, comment करके मुझे बताईए आपको यह वीडियो कैसा लगा, तब तक के लिए good bye guys, thanks for watching my video, stay safe, stay healthy,